Hello friends, welcome to my channel engineers mind. मैं हूं इंजीनियर प्रकाश और आज मैं आपको artificial intelligence के बारे में बताने जा रहा हूं। आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस आजकल हर जगह चर्चा में है, सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे, सारे न्यूज़पेपर्स में, सारे टेक चैनल्स पे, एवरीवेयर हम आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस के बारे में सुन रहे हैं। तो ये होता क्या है और ये हमारी लाइफ को कैसे, इसका इम्पैक्ट क्या हमारी लाइफ के ऊपर है, इसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए engineers mind.
Subscribe करें चैनल IEngineer'S Mind को और बेल आइकॉन जरूर दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल अपडेट्स देखने के लिए।
फ्रेंड्स, artificial intelligence की बात हम करें तो जैसे हमारा ह्यूमन इंटेलिजेंस है, हम कैसे हमारे पास क्या है, आँख है, कान है, कई सारी ऐसे जो चीज़ें हमारी बॉडी में हैं जिसके थ्रू हम चीज़ों को सेंस करते हैं और फिर ये इंफॉर्मेशन जो हम सेंस करते हैं ये हमारे ब्रेन में जाती है और ब्रेन फिर लॉजिकली उसको डिसाइड करता है कि करना क्या है। कोई जैसे गर्म चीज़ है, हमको टच हुई, हमको लगा कि ये गर्म है, वो इंफॉर्मेशन माइंड में चली जाती है, माइंड उसको एनालाइज करता है। अच्छा, फिर उसके बाद एनालिसिस के बाद एक्शन होता है कि इसको टच नहीं करना है या इससे दूर जाना है। तो ये एक ह्यूमन इंटेलिजेंस है, नेचुरल जो इंटेलिजेंस जिसको कह सकते हैं। इसी तरह की चीज़ें जो हैं अब मशीन्स में अप्लाई की जा रही हैं कि मशीन्स जो है वो चीज़ों को सेंस करके, चीज़ों को देख करके वो एनालाइज कर पाएँ और उसके हिसाब से डिसीजन ले पाएँ कि क्या करना है। तो इसका बड़ा ही, इस पर बड़ी रिसर्च चल रही है और इसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हुआ है। आजकल आप देखिए रोबोटिक्स में, आपको देखिए जो रेस्टोरेंट्स हैं उसमें रोबोट्स का यूज़ होना शुरू हो गया है, आपके ट्रैफिक में रोबोट्स का यूज़ होना शुरू हो गया है, रोबोटिक्स में, ये आपके सर्जरी में, हेल्थ केयर की बात करें तो वहाँ पे आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस का यूज़ होना शुरू हो गया है। और मोबाइल और ये सब चीज़ों में तो आप देख ही रहे हैं कि रोज़ पिक्सल फ़ोन या ये सब जो भी आजकल के नए फ़ोन आ रहे हैं, जो नए एंड्रॉयड वर्जन आ रहे हैं, सब में एआई को पूरा कूट कूट करके भरा गया है। मतलब एआई जो है वो इंटीग्रल पार्ट हो गया है किसी भी नई डिवाइस का। तो फ्रेंड्स, ये आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस का इम्पैक्ट हमारी लाइफ पे, मतलब किस किस फील्ड में इसको कैसे यूज़ किया जा रहा है, आज हम इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट आजकल हम डेली यूज में देखते हैं वो है Digital marketing. Digital marketing की बात करें तो आप देखेंगे आपको ईमेल आती है, आप कोई वेब पेज खोलते हैं, उस पर आपने कोई प्रोडक्ट कभी सर्च किया हुआ है या आपकी हैबिट है कि कोई चीज़, कोई पेज आप देख रहे हैं, उसी बेसिस पे डिवाइस जो है या प्रोग्राम जो है वो सेंस करता है कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है और अकॉर्डिंगली आपकी प्रोफाइल पे, आपके चाहे वो आपका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो या कोई आपका ईमेल हो, <clears throat> उस पर उसी तरह के प्रोडक्ट की मार्केटिंग की जाती है। तो ये भी एक artificial intelligence, इसमें कोई ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ऑटोमेटिकली चीज़ें सेंस होती हैं, प्रोग्राम सेंस करता है और ऑन that basis वो जो है प्रोडक्ट की मार्केटिंग करता है। ऑनलाइन सर्चेज में भी इसका खूब यूज़ किया जा रहा है। AI artificial intelligence जिसको कहते हैं, उसका आपको क्या किस तरह की, आप कोई भी सर्च करते हैं गूगल पे या किसी सर्च इंजन पे, तो आपको किस तरह की रिक्वायरमेंट है उसी बेसिस पे वो जो सर्च रिजल्ट्स है वो आते हैं। ये सब चीज़ें पता नहीं चलती हैं, लेकिन ये बैक ऑफ the server ये सब चीज़ें हैं और ये डिवाइसेस सेंस कर रही हैं आजकल। जो तीसरी बात है, जैसा कि हम आप आजकल मोबाइल में देख रहे हैं, जो android 9 पाई जो आया है, नया लेटेस्ट वर्जन है एंड्रॉयड का, उसमें भी आप देखिए जेस्चर बेस्ड कंट्रोल्ड है, आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस का उसमें खूब यूज किया गया है। आप सपोज आप रोज़ किसी को 3 बजे शाम को 3 बजे कॉल करते हैं, 3 o'clock call करते हैं, तो डिवाइस जो ऑटोमेटिकली वो उसको सेंस करती है और जैसे 3 बजता है और जैसे जैसे ही 3 बजता है ऑटोमेटिकली उस पर्सन का नंबर आपको डिस्प्ले होने लगता है और आप कॉल कर सकते हैं। जैसे ही आप डायलर ओपन करेंगे ऑटोमेटिकली उस पर्सन का नंबर ओपन हो जाएगा। तो ये जेस्चर बेस्ड कंट्रोल या आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस इसको कहते हैं, इसका भी काफ़ी यूज हो रहा है। वेब डिजाइनिंग में भी इसका यूज किया गया है। जैसे कि एक सॉफ्टवेयर है ग्रिड, आप टेक्स्ट में टाइप कर दीजिए आपको क्या चाहिए, आपको जो भी वेबसाइट बना रहे हैं, और ऑटोमेटिकली कोड जो है जनरेट हो जाएगा उस हिसाब से और आपकी वेबसाइट तैयार हो जाएगी। तो ये सब चीज़ें बिल्कुल कहते हैं ना आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस का एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है। चैट बॉट्स हैं, साइबर सिक्योरिटी है, सब जगह चैट बॉट्स आप जैसा जानते हैं, आपको नॉर्मल कोई क्वेरी है तो वहाँ पे आपको लगता नहीं है कि कोई आपके सामने मशीन बैठी हुई है, ऑटोमेटिकली वो जो है आपके क्वेश्चन की रिप्लाई, उनके पास एक एक्चुअली आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस में एक बहुत बड़ा डेटाबेस इन्वॉल्व होता है और उस डेटाबेस के थ्रू ही किस क्वेश्चन का कौन सा आंसर होगा, किस सर्च के लिए कौन सा रिजल्ट देना है, ये सारी चीज़ें जो हैं उस डेटाबेस के ऊपर ही डिसाइड होती हैं। तो वैसे ही आपका चैटबॉट्स है या कोई और हेल्पिंग साइट है जहाँ पे आप देखेंगे आपको पता नहीं चलेगा कि वहाँ पे कोई मशीन है जिसके थ्रू ऑलमोस्ट 30-40% गेस नहीं कर पाते लोग कि कोई मशीन आपको रिप्लाई कर रही है। अब हेल्थ केयर में, एजुकेशन में भी इसका काफ़ी यूज हो रहा है। एजुकेशन में जैसे कि आपको कौन सा करियर परसू करना है, आपका प्लस क्या है, आपका माइनस क्या है, आपको कहाँ पे इम्प्रूवमेंट करनी है, ये सारी चीज़ें आजकल कई सारे सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं जो AI based हैं और उसमें इसका यूज हो रहा है। हेल्थ केयर में भी आप आजकल डायग्नोसिस भी AI के थ्रू हो रही है। आपको क्या क्या प्रॉब्लम है आप उसके क्वेश्चंस के आंसर दीजिए, अकॉर्डिंगली आपको क्या क्या हो सकता है, क्या क्या पॉसिबिलिटी है। ये सारी चीज़ें आने वाले टाइम में सब कुछ AI based हो जाएगा और ये इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है और इसमें जितना ही इम्प्रूवमेंट किया जाए ये इतना कम है। जैसा ह्यूमन सोचता है वैसा आप मशीन सोचने लगेंगी और वो दिन दूर नहीं जब मशीन आपके सामने आएगी और बोलेगी कि मैं बीमार हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो है आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस की ही then है। तो फ्रेंड्स, आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस के ऊपर मेरा ये वीडियो कैसा लगा अपने लाइक्स एंड कमेंट्स के थ्रू मुझे ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching Engineer's Mind.